हेलो बच्चों, welcome to our channel KV360। ये है लास्ट ईयर का हिंदी का pt1 का पेपर। तो इसको देख लेते हैं कि पिछली बार किस तरह के क्वेश्चंस आए थे। हो सकता है इसमें से कोई आपको क्वेश्चन मिल जाए इंपॉर्टेंट, तो इसको देख लेते हैं। तो एक बार यहाँ आपको इसको देखते हैं। ये है हिंदी का पेपर, कक्षा है पाँचवीं, और यहाँ पर चलो स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले नीचे लिखी पंक्तियों को ध्यान से पढ़ें एवं अंत में दिए प्रश्नों के उत्तर दें। बहुत समय पहले एक किसान के किसान ने एक मुर्गी खरीदी। वह मुर्गी रोज एक सोने का अंडा देती थी। सोने के अंडे बेच बेच कर किसान बहुत अमीर हो गया। उसने अपने व अपनी पत्नी के लिए एक बड़ा घर खरीद लिया। एक दिन उसने सोचा, मेरी मुर्गी रोज एक अंडा देती है, इस तरह वह एक सप्ताह में सात अंडे देती है, क्यों ना वह मैं मुर्गी का पेट काट कर सारे अंडे एक साथ ही निकाल लूँ। अगले दिन उसने मुर्गी का पेट काट दिया, मुर्गी मर गई। इस तरह उसने मुर्गी के साथ साथ अंडे भी खो दिए। अब इसको हमने पढ़ लिया है। अब इसमें कुछ नीचे क्वेश्चन प्रश्न उत्तर प्रश्न दिए गए हैं, उनको हमें बताना है उनका उत्तर क्या होगा। तो चलिए पढ़ते हैं। किसान ने क्या खरीदा? किसान ने मुर्गी खरीदी, मुर्गी। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, मुर्गी रोजाना क्या देती थी? मुर्गी रोजाना अंडे देती थी। अंडे, वो भी कैसे अंडे थे? सोने के अंडे। ठीक है, तो यहाँ पर सोने के अंडे लिखेंगे, सोने के अंडे। अगला प्रश्न है, किसान अमीर कैसे बन गया? किसान सोने के अंडे बेच बेच कर अमीर बन गया बन गया। अगला प्रश्न है, किसान ने क्या सोचा? तो इसका उत्तर है, किसान ने सोचा किसान ने सोचा मेरी मुर्गी रोज़ एक अंडा देती है, इस तरह वह एक सप्ताह में सात अंडे देती है, क्यों ना मैं मुर्गी का पेट काट कर सारे अंडे एक साथ निकाल लूँ। तो उसने ये सोचा। अगला प्रश्न है, इस तरह उसने डैश के साथ साथ अंडे भी खो दिए। तो यहाँ पर खाली जगह पर क्या आएगा? तो उसने क्या किया, मुर्गी के साथ साथ अंडे भी खो दिए। यहाँ पर आएगा मुर्गी के साथ साथ। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दो। ये आपकी बुक से प्रश्न दिए गए हैं, इनको आपको उत्तर लिखना है। अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी क्यों अच्छी नहीं लगी? तो आप लोगों ने पढ़ा होगा, आपको इसका उत्तर यहाँ लिखना है। नेक्स्ट है, तिब्बत के मंत्री अपने बेटे को लेकर किस बात से चिंतित थे? तो आपको भी इसका उत्तर भी पता है, यहाँ पर लिखना है। चलिए आगे देख लेते हैं व्याकरण। व्याकरण से आप उचित संज्ञा शब्द भरो। रात वाली गाड़ी से जम्मू जाएगा राम या वह। यहाँ पर बोला है संज्ञा शब्द, तो राम क्या है? एक संज्ञा है। संज्ञा क्या होता है? कोई नाम हो, जगह हो या कोई वस्तु हो, उसको क्या बोलते हैं? संज्ञा। लेकिन वह क्या है? वह एक सर्वनाम है, तो वह नहीं आएगा, यहाँ पर राम आएगा। अगला है एक वचन से बहुवचन लिखो। साड़ी, साड़ी का साड़ी एक होती है और बहुत सारी जब साड़ी होती है तो उसका क्या बोलते हैं? साड़ियाँ। तो ये क्या हो जाएगा? ये बहुवचन हमारा साड़ियाँ हो जाएगा। अगला है तलवार। तलवार का बहुवचन यानी कि तलवारें, तलवारें, यहाँ बिंदी भी लगेगी। विलोम शब्द सुबह, सुबह का क्या होगा? शाम। आना, जाना। अगला प्रश्न है वाक्य के लिए एक शब्द लिखो। चित्र बनाने वाला, जो चित्र बनाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं चित्रकार। अगला प्रश्न है वाक्य में से संज्ञा शब्द पर गोला कीजिए। जो संज्ञा शब्द है, अभी हमने ऊपर देखा था, संज्ञा शब्द क्या होते हैं? कोई भी जगह का, जगह, नाम। संज्ञा शब्द वे शब्द होते हैं जिससे किसी वस्तु, किसी किसी व्यक्ति या किसी जगह का पता चलता है, उसको संज्ञा बोलते हैं। पान वाले की दुकान आज बंद है, तो किसकी दुकान आज बंद है? पान वाले की। तो यहाँ पर क्या है? संज्ञा क्या है? पान वाला। पान वाले की दुकान आज बंद है। पान वाला नहीं, सॉरी, पान वाला तो ये दुकान, दुकान एक जगह है, तो दुकान ये हो जाएगा हमारा संज्ञा शब्द, इसको हमने गोला कर दिया। भाववाचक संज्ञा लिखो। भाववाचक यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल दिया है, अच्छा, अच्छा का अच्छा ही होता है, जैसे सच्चा का क्या होगा? सच्चाई, सच्चाई, ये हो गया हमारा इसका भाववाचक संज्ञा। अगला है सृजनात्मक लेखन। अपने किसी मनपसंद त्यौहार के बारे में पांच वाक्य लिखो। तो आप किसी भी होली, दिवाली, ईद, किसी पर भी यहाँ पर पांच वाक्य लिख सकते हैं, जो भी आपको पता है वो यहाँ पर लिख सकते हैं आप। अगला प्रश्न है सही शब्द पर गोला लगाओ। खिलौना, खिलौना, तो इनमें से कौन सा सही है? खिलौना सही होता है, तो गोला बनाना है खिलौना पर। अगला शब्द पूरा करो। स डैश झदारी यानी कि समझदारी, माँ आ जाएगा यहाँ पर, तो हो गया ये समझदारी, ये समझदारी हो गया। अगला है सही जगह पर अनुस्वार। अनुस्वार का मतलब क्या होता है? अंक की जो बिंदी होती है उसको अनुस्वार बोलते हैं, ठीक है, तो उसको लगाना है। अब देखते हैं इंतजार है, तो इंतजार को क्या बनाए कि इंतजार कहाँ पर बिंदु लगाएं कि ये इंतजार हो जाए, तो इंतजार यहाँ पर लगेगा बिंदी और ये बिंदु, और ये हो गया क्या हमारा इंतजार। अगला शब्द है समान तुक वाले शब्द लिखो। गाड़ी, खेल, इनके आपको क्या करना है? समान तुक वाले शब्द लिखना है। तो गाड़ी का हो जाएगा साड़ी, खेल का हो जाएगा रेल, मेल हो सकता है, ठीक है, कोई भी लिख सकते हैं आप। अगला है समानार्थी, यानी कि जो समान अर्थ रखते हों, यानी उत्सव का जो मीनिंग है, मतलब है, ऐसा ही शब्द हो, वो हमें यहाँ पर लिखना है। उत्सव का क्या हो जाएगा? त्यौहार, त्यौहार, पर्व हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा हम बोल सकते हैं जश्न हो सकता है, जलसा हो सकता है, ये शब्द इनके समानार्थी हैं। अगला शब्द प्रश्न है, शब्द को जोड़कर लिखो। तो फल वाला, तो फल वाला को जब फल और वाला दोनों अलग-अलग शब्द हैं, लेकिन इनको जोड़कर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? फल वाला। नेक्स्ट है फेरी वाला, फेरी और वाला, तो फेरी वाला हो जाएगा, फेरी वाला, ठीक है। अगला है हस्तलेखन, यानी कि आपको सुलेख लिखनी है। यहाँ पर जो कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं, आपको नीचे जो स्पेस दिया गया है, जगह दी गई है, इसको यहाँ पर लिखना है। I hope आप सभी को ये sample paper समझ में आ गया होगा। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए सब्जेक्ट के साथ। Thank you.